हेलो एबरीबन वेल्कम बैक टू दर्शाक्याज कॉर्णर आप सब कैसे हैं आशा करती हूं सभी अच्छे होंगे स्वस्थ होंगे तो आज मैं आप सब के लिए यर्कम दारेकर बीडियो लेकर आई जी हों जिसमें कि मैंने अपनी किचिन की जो विंडो एक किया है क्योंकि हम लोग का है चाहएज चोटा और हो या बड़ी हो गया लेकिन जब यह सारी चीजे साफ सुत्री होती है और थोड़ी सी डेकोरेटेड भी होती है तो और भी अच्छा लगता है और हम इंडियन लेडिज का ज्यादतर टाइम किचिन में ही बीचता है तो किचिन जो है वह भी थोड़ी सी डेकोरेटेड हो अगर तो और भी अच्छा लगता है काम मैं-नल लगता है तो आज मैं अपने किचिन की विंडो है उसको में थीन तरीकों से डे librate किया था तो उसी को ही आपके साथ कलॉद फिछा कर रखा हुआ है और साथ में एक scatula holder है ceramic का और आक मैंने एक मग रखा है और एक फ्लावलवास है जिसमें कि पिंक कलर कि elect flowers लगाए है और एक Arnold का फिघरीन है और साथ में यहां पर है मेरे chopping board और लग है है एक money plant जो कि मैंने cutting से grow किया है और glass bottle में लगाया है और इस तरह कि glass bottles में आपको मेरे यहाँ पर कई सारे plants मिल जाएंगे जिनमें कि मैं singonium लगाती हूँ मैं भी इसको मैंने आपको दिखाया था तो यहाँ पर मैंने जितने भी item यूज किये हैं वो सारे ही मैं आपको पहले से दिखा चुकी हूँ या फिर कुछ मेरे DIY हैं और यहाँ ट्रे में मैंने रख्या है एक कोस्टर साथ में ceramic jar में है कुछ स्पूस और पीछे है एक napkin roll तो इस तरह से मैंने इस टॉप को सजाया है अपनी विंडो के और यहाँ पर मेरे पास है एक च्छोटी सी bucket जिसे कि मैं अपनी ड्रेसिंग टेबल पर यूज करती थी लेकिन अब यहाँ पर मैं इसको यूज कर रही हूं तो ड्रेसिंग टेबल में इसमें सेफटी पिंस हुई मैं इसमें रखती थी लेकिन अब यहाँ पर यूज कर रही हूं इस बकेट को और इसमें मैंने वांडरिंग जिव की एक आर्टिफिशियल वाइन लगाई है और इसको अब मैं विंडो पर हैंग कर दूंगी और विंडो पर मैंने एक छोटी-छोटी सी बस दो नेल्स लग सकते हैं कर्टन वगर अगर आप कर्टन से डेकोरेट करें तो कर्टन रोड पर भी इसको हैंक कर सकते हैं मैंने तो खैर ऐसे ही लगा दिया है क्योंकि मैंने अपनी विंडो पर कोई भी कर्टन नहीं लगाया है और कर्टन इसलिए भी नहीं लगाया है क्योंकि मेरी विंड से भी डेक्चरेट कर सकते हैं तो यहीं कुछ मेरी जो विंडो है उसका कitutional है जिस को कि मैंने डेक्चरेट किया है रहे सेकंट के लिए या पर माइक्रोंवेब के ओपर ही मैंने ट्रे पloe रखी है बस यहां पर केवल मेंने जार चेंज कर दिए हैं और यहां पर एक live plant रखतिया है जो कि red aglonima का plant है और साथ मैं है सेंसेवेडिया का एक plant एक यह artificial plant लगाया है मैंने इस cow planter में और एक ट्रे में यहां पर मैंने रख्य है जार जो की चट्णी और सौस बगरा के जार हैं जिनमें सोंठ है एक में दोदे है और एक मंग में मैंने कुछ ला झोला और अवर और साथ में यहाँ पर मैंने मनी प्ल्ण्ट एक हेंक कर दिया है जो की रील प्लांट है और यह मैंने अपना एक डियाइवाई भी बनाया था और यहां दूसरी विंडो पर मैंने यहां पर एक लेंटर्ण लगाई है जो की मुरक्कन स्टाइल की लेंटर्ण है और यह भी मैंने आपको एक शॉपिंग हॉल वीडियो में दिखाई थी तो आप मेरे शॉ आमान नहीं लगाए हैं तो यह मेरा दूसरा लुक है और यह सब मैंने डेकुरेट करने के बाद सारा शूट किया था क्योंकि एक एक करके सारा लगाते हुए शूट करना पॉसिबल नहीं हो पा रहा था तो फिर मैंने सारा पहले डेकुरेट कर लिया और फिर मैंने आपको सारा यह दिखाया है तो इस तरह का यह सेकंड लुक है और थर्ड लुक के लिए माइक्रोविक पी सेटिंग मैंने वैसी ही रखी है सारा डेकुर उसका और विंडू पर मैंने अपने आलू प्याज लेसुन के जो कंटेनर हैं वो सारे लगा दिये हैं जो कि मैंने अभी आपक को पिछले एक शॉपिंग हॉल में दिखाए भी थे और साथ में वही मैंने अपना कोस्टर रख दिया है और एक यह शेफ स्टाइल का पेपर और सॉल्ट शेकर है और साथ में वही प्लांट है तो यहां मैंने पुराने ही सारे मिक्स एंड मैच करके सारी चीजन लगा दी ह है और यहां पर विंडो के ऊपर मैंने यह जार में जो मनी प्लांट लगा हुआ है मैंने मेरा तो वह हैंग कर दिया है और यह हैंगर जो है यह मैंने यह भी मैंने एक वीडियो में आपको दिखा चुकी हूं DIY तो यहां पर मैंने दूसरा सिंगोनियम का प्लांट लगाया ह है इसी तरह से तो इस तरह से मैंने अपनी इस विंडो को डेकोर किया है और इसमें बहुत सारी रूट्स आ गई है तो इसका पानी भी काला दिखाई दे रहा है जबकि बिल्कुल नया पानी है साफ है और तो इस तरह का मेरा यह थर्ड लुक है और यह थर्ड लुक मेरा वैस भी विंडो पर हमेशा डेकोरेट रहता है यह कि आलू प्याज लहसुन इन सारी ही चीजों की जरूरत तो हमें खाना बनाते समय डेली ही पड़ती है तो यह तो मैं अपने इस विंडो पर ही रखती हूं और साथ मैं कुछ यह डेकोराइटम भी रखती हूं तो इस तरह से मेर यह वीडियो अच्छा लगेगा अगर मेरा यह वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें जादा से जादा शेयर करें और जो भी आपके सजेशन्स हों वो इसके कमेंट सेक्शन में जरूर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके आल बटन पर चैट कर ले जिससे कि सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय से मिलते रहें तो मिलती हूँ अगले वीडियो में बहुत बहुत दन्यवाद